पहले सिद्धू मुसेवाला का मर्डर फिर सुपदेव सिंगोगा मेडी को गोलियों से भुन डाला सल्मान खान के घर पर ताबर तोड फाइरिंग और आप NCP नेता बाबा सिद्धिकी की हत्या अपराद और दहशत की दुनिया में लॉरेंस बिश्णोई का नाम टॉप के गैंक्स्टर्स में शुमार है जेल में बैठे बैठे ही लॉरेंस बिश्णोई संगीन अपराधों को अंजाम दे रहा है कभी जेल में मुबाइल फोन का इस्तिमाल करता दिखता है तो कभी जेल में बैठे बैठे ही इंटर्व्यू दे देता है इससे जेल परशासन तो सवालों के घेरे में आ ही गया है लेकिन सबसे बड़ा सवाल ये उठता है कि लॉरेंस बिश्णोई तक हर खूफ या जानकारी कौन पहुचा रहा है और वो आखिर कैसे जेल में रहते हुए भी अपने गैंग को आपरेट कर रहा है लॉरेंस बिश्णोई की जेल से ही पाकिस्तान के गैंग्स्टर के साथ बाच्चीत की वीडियो भी वाइरल हुई थी जिस पर लोगों ने सवाल खड़े किये थे लेकिन अब एक और नामी हस्ती की हत्या की जिम्मेदारी लॉरेंस गैंग ने ली है जिससे एक बार फिर से लोग जेल प्रशासन पर कई तरहा के सवाल खड़े कर रहे है लॉरेंस गैंग के सदस से शुभम लोनकर ने सोशल मीडिया पर कथित पोस्ट डाला है हाला की मुंबई पुलिस इस वाइरल पोस्ट की सत्यता की जाच कर रही है उलिस ने शुभम के भाई प्रवीन को अरेस्ट किया है और उसे उसका सहयोगी बताया है अब आपको बताते हैं कि बाबा सिद्धिकी की हत्या कैसे हुई घटना 11 अक्टूबर की है NCP नेता बाबा सिद्धिकी मुंबई के बांदरा में अपने दफ्तर में बैठे थे बाहर लोग पठाके फोड रहे थे रात करीम 9 बजे पठाकों के शोर के बीच बाबा सिद्धिकी पर हमला किया गया मुँपर रुमाल बांद कर आये तीन लोग अचानक गाड़ी से उतरे और ता बढ़तोड छे राउंड फाइरिंग कर दी इसमें से तीन गोली बाबा सिद्धिकी को लगी गोली लगते ही बाबा सिद्धिकी जमीन पर गिर गए उन्हें लीलावती अस्पताल में भरती कराया गया जहां डॉक्टरों ने उन्हें म्रत गोशित कर दिया पुलिस ने दो आरोपियों को गिरफतार कर लिया है तीसरे की तलाश में छापे मारी जारी है सूत्रों की माने तो ऐसे लिंक पाए गए है जिन से पता चलता है कि शूटर्स लॉरेंस बिश्णोई गैंग के सदस्य थे इस हत्यकान की वज़ा सिद्धिकी की अभिनेता सल्मान खान से दोस्ती को बताया गया है इस हत्यकान से पहले वॉलिवूड एक्टर सल्मान खान के घर भी फाइरिंग की गई थी लॉरेंस बिश्णोई गैंग वॉलिवूड एक्टर सल्मान खान के पीछे हाग धोकर पड़ा है काला हिरन केस को लेकर लॉरेंस विश्णोई सल्मान खान को विश्णोई समाच से माफी मांगने को कह रहा है ये मामला अपरेल दो हजार चौबिस का है बॉलिवूड एक्टर सल्मान खान के घर गैलेक्सी अपार्टमेंट के बाहर फाइरिंग हुई थी इस घटना की जिम्मेदारी लॉरेंस विश्णोई गैंग नहीं ली थी लॉरेंस विश्णोई और उसके सहयोगियों ने सल्मान खान को पहले भी धमकी दी थी इससे पहले लॉरेंस विश्णोई और गोल्डी बरार से धमकी भरा पत्र भी मिला था 2022 और 2023 में सलमान और उसके परिवार को कई धम की भरे पत्र और संदेश मिल चुके है जिसके बाद से सलमान खान को मुंबई पुलिस द्वारा सभी हतियार और सुरक्षा कर्मी दिये गए है सलमान को एक व्यक्तिगत हतियार लाइसेंस भी दिया गया है ताकि वो अपनी सुरक्षा कर सके उनके घर के आसपास भी तीन शिफ्टों में 24 घंटे पुलिस की कड़ी सुरक्षा रहती है सलमान खान को जो धम की भरापात्र मिला था उसमें लिखा था कि उनका हश्र भी सिध्धू मुसेवाला जैसा होगा बता दे कि 29 मई 2022 को मुसेवाला की गोली मार कर हत्या कर दी गई थी लॉरेंस बिष्टोई और उसके सहयोगी गोल्डी बरार ने कहा था कि उन्होंने विक्की मिद्दू खेडा की हत्या का बदला लेने के लिए मुसेवाला का मर्डर किया है वही 5 दिसंबर 2023 को राश्ट्री राजपूत करणी सेना के अध्यक्ष सुकदेव सिंग गोगा मेडी जैपूर के श्यामनगर इलाके में स्थित अपने घर पर बैठे थे उनसे मुलाकात के बहाने आए हमलावरों ने गोगा मेडी पर हमला कर दिया और गोली मार कर उनकी हत्या कर दी थी बतादे कि लौरेंस विश्णोई कुख्यात गैंस्टर है उसका गिरो खासकर पंजाब, हरियाना, राजस्थान और दिल्ली एंसियार शेत्र में सक्रिये है इस गैंग की गतिविधिया विशेश रूप से मादक पदार्तों की तसकरी, जबरन वसूली, सुपारी किलिंग और अन्य संगठित अपरादों से जुड़ी हुई है बिश्णोई गैंग, व्यवसाईयों, बिल्डरों और अन्य प्रमुख व्यक्तियों से जबरन वसूली करने के लिए कुख्यात है